Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। फ्रेंड्स, भारत का भूगोल विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो आज से हम भारत का भूगोल स्टार्ट करेंगे और भारत की स्थिति एवं विस्तार के संबंध में जितना भी क्वेश्चंस बनते हैं, जो भी टॉपिक बनते हैं, उन सब पे डिस्कस करेंगे। भारत का अगर हम विस्तार की बात कर रहे हैं, स्थिति की बात कर रहे हैं, ग्लोब पे इसकी पोजीशन और इसका क्या विस्तार है उसको समझने के लिए हम ग्लोब को भी समझेंगे। भारत का एक रफ डायग्राम अगर हम बना लें जिससे हमें इसको समझने में आसानी रहेगी। तो इस तरह से ये पश्चिमोत्तर के प्रांत हैं, सिक्किम है, ये नेपाल का हिस्सा है और यहाँ राजस्थान से होते हुए और इस तरह से ये जो है लद्दाख, इस तरह से भारत का मैप कुछ आप इस तरह से देखते हैं। और यहाँ पर आप देखते हैं भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश जो है श्रीलंका को आप देखते हैं। भारत का मैप इस तरह से एक रफ डायग्राम आपको बनाना जरूर आना चाहिए, भारत का भूगोल समझने में आपको बहुत आसानी रहेगी। और मैं चाहता हूं फ्रेंड्स कि आप शुरू से ही इसके नोट्स तैयार करें। इस तरह से एक रजिस्टर आप बना लीजिए, व्हाइट पेपर रजिस्टर जो बिल्कुल प्लेन पेपर का होता है, इस तरह से बिल्कुल सादा एक मार्केट में आपको मिल जाएगा। इस तरह का एक रजिस्टर बना लें जिसपे आप डेली जो जितना इसका सिलेबस मैं पढ़ाऊंगा उसका आप एक नोट्स तैयार करते रहेंगे। हमारी कोशिश होगी कि हम जो भूगोल का यहाँ पर क्लासेस करेंगे उनको फैक्ट बेस और कॉन्सेप्ट बेस दोनों चीज़ें लेकर चलेंगे। लेकिन शुरुआत में अभी हम जो शुरुआत की क्लासेस होंगी वो हम पूरे भारत को एक मैप के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे, सीखेंगे। उसके बाद हम इसके जो विभिन्न कॉन्सेप्ट के आयाम हैं उन पर चर्चा करेंगे। तो मैप को समझने के पहले भारत की स्थिति को समझना जरूरी है। अगर स्थिति हम बात करते हैं तो हम स्थिति से तात्पर्य है कि ग्लोब पर भारत की क्या पोजीशन है। ये पृथ्वी है, अर्थ है, ग्लोब है, आप कुछ भी कह लीजिए। अर्थ है तो अर्थ पे किसी भी देश या किसी भी स्थान को अगर हमें समझना होता है तो अक्षांश एवं देशांतर की बात की जाती है, अक्षांश और देशांतर। भारत को बिल्कुल कर्क रेखा पर स्थित एक देश माना गया है। तो सबसे पहले हमें पृथ्वी को बिल्कुल बराबर से दो भागों में जो बांटने वाला वृत्त है वो कहलाता है विषुवत वृत्त। ये जीरो डिग्री है, इसको विषुवत वृत्त कहा जाता है। कॉन्सेप्ट को समझ के चलेंगे। विषुवत वृत्त या विषुवत रेखा भी आप इसे कह सकते हैं। वृत्त की संज्ञा अक्षांश को इसलिए दी जाती है क्योंकि ये पूरा पृथ्वी को चारों तरफ से घेरे हुए होते हैं। विषुवत नाम इसलिए दिया गया क्योंकि ये विषुव है। यहां पर जब सूर्य होता है तो दोनों गोलार्धों में दिन और रात बराबर होते हैं, इसीलिए इसे विषुवत वृत्त भी कहा जाता है। इसे भूमध्य रेखा भी कहते हैं। भूमध्य रेखा क्योंकि ये भूमि को मध्य से विभाजित कर रही है और इंग्लिश में इसे इक्वेटर कहा जाता है।
इक्वेटर। तो इक्वेटर जो है वो पृथ्वी को दो आधे गोलों में विभाजित कर देता है। ऊपर का जो आधा गोला है उसको कहते हैं उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध अर्थात नदर्न हेमिस्फीयर, और जो नीचे का आधा गोला है उसे दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। ये सभी प्रश्न आपके बन सकते हैं एग्जाम में। भारत की स्थिति को समझने से पहले ग्लोब पर स्थिति को निर्धारण करने वाली चीजों को बेहतर तरीके से अगर एक बार आपने समझ लिया तो आगे आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। तो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध दो भागों में भूमध्य रेखा ने पृथ्वी को विभाजित कर दिया। इसके बाद इस भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव, यहाँ पे उत्तरी ध्रुव है नॉर्थ पोल, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। विषुवत रेखा से उत्तरी ध्रुव तक 90 अंश का कोण बनता है और हर एक डिग्री पर 90 अंश है तो हर एक अंश पर एक लाइन खींची गई है, एक वृत्त बनाया गया है। ध्यान रखिएगा ये सभी अक्षांश कहलाते हैं। इनको क्या कहा जाता है? ये अक्षांश हैं। जो भी आप लेटी लेटी रेखाएं देखते हैं वो हैं अक्षांश, लेटीट्यूड, लेटीट्यूड। और ये एक दूसरे को कभी नहीं काटते क्योंकि ये बराबर दूरी मेंटेन रखते हैं। एक अक्षांश से दूसरे अक्षांश की दूरी बराबर बनी रहती है और ये सभी वृत्त हैं, पूर्ण सर्किल हैं। तो इस प्रकार से 90 रेखाएं ऊपर तक खींची जाती हैं और एक विशेष लाइन जो साढ़े तेईस डिग्री पर पड़ती है उसको एक अलग नाम दिया गया है। ये है twenty three and half degree, इसको बोलते हैं कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। इसी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में भी जो एक लाइन जो है 23 एंड हाफ, ये नॉर्थ की है। जितनी लाइनें उत्तरी गोलार्ध में पड़ती हैं उनको नॉर्थ कहा जाता है, यानी उत्तरी। और ये साढ़े तेईस डिग्री जो दक्षिणी गोलार्ध में है, साढ़े तेईस डिग्री साउथ, इसको कहते हैं मकर रेखा, मकर रेखा। तो इस प्रकार से उत्तरी गोलार्ध में एक बहुत महत्वपूर्ण रेखा कर्क रेखा और दक्षिणी गोलार्ध में एक बहुत महत्वपूर्ण रेखा मकर रेखा है। इसके ऊपर फिर एक लाइन है, एक बहुत महत्वपूर्ण गोलार्ध के जो एक बहुत महत्वपूर्ण एक अक्षांश है साढ़े छाछठ डिग्री, इसको कहा जाता है आर्कटिक वृत्त, आर्कटिक वृत्त। और इसी तरह दक्षिणी गोलार्ध में एक महत्वपूर्ण अक्षांश है साढ़े छाछठ डिग्री साउथ, ये नॉर्थ में है, ये है साढ़े छाछठ डिग्री साउथ, इसको कहा जाता है अंटार्कटिक, वृत्त। ऐसे ही पेज पे आप बना लीजिएगा, कभी आप भूलेंगे नहीं। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि विषुवत वृत्त, कर्क रेखा, आर्कटिक वृत्त, और इधर विषुवत वृत्त, मकर रेखा और अंटार्कटिक वृत्त, ये महत्वपूर्ण अक्षांश हैं जिनको नाम दिया गया है। और ये अक्षांशों को निर्धारित करने के लिए कुछ कारण भी हैं। सूर्य की जो लंबवत पोजीशन है, पृथ्वी अपनी अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। ये आप सभी को पता हुआ है, ये आप सभी को पता है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। कितना? तेईस सही एक बटा दो, साढ़े तेईस डिग्री। इसी वजह से साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी गोलार्ध में और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी गोलार्ध में दो लाइनें निर्धारित की गई हैं, क्योंकि सूर्य जो होता है वो मैक्सिमम इन्हीं के बीच में लंबवत होता है, यानी कर्क रेखा, विषुवत रेखा, मकर रेखा, इसके बीच में जो सूरज की किरणें हैं वो वर्ष भर में कभी न कभी लंबवत जरूर पड़ती हैं। कर्क रेखा के ऊपर सूर्य की किरणें सीधी कभी नहीं पड़ती, इसी तरह मकर रेखा के नीचे भी सूर्य की किरणें कभी लंबवत नहीं पड़ती हैं। तो सूर्य की पोजीशन जो है, देखिए हर चीज को आप समझ लेंगे, हम सिर्फ यहाँ पे भारत की स्थिति की बात नहीं करेंगे, क्वेश्चन बहुत जगह से बनते हैं और हर जगह पे हर एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करना जरूरी है। तो यहाँ पर जो सूरज है ये सन है, सन की सीधी किरणें विषुवत वृत्त पे कब होती हैं उसके लिए दो डेट हैं। एक है 23 सितंबर, याद रखिएगा 23 सितंबर एक डेट है, और दूसरी है 21 मार्च। 21 मार्च दो तारीखें हैं जब सूरज की किरणें जो हैं वो सीधे विषुवत वृत्त पर होती हैं और ये कहलाती है विषुव पोजीशन यानी इक्विनॉक्स। इस कंडीशन में क्या होता है कि ये दोनों गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में दिन और रात बराबर होते हैं, इसीलिए इसको विषुव कहा जाता है। जो कर्क रेखा है, यहां पर सूर्य की लंबवत किरणें जो होती हैं वो जून के महीने में होती हैं। ये होती हैं 21 जून। 21 जून को कर्क रेखा पर सूरज होता है। उसके बाद में 22 दिसंबर, 22 दिसंबर को सूरज जो है वो मकर रेखा पर होता है। ये चार तारीखें आपको हमेशा याद रखनी चाहिए। 22 दिसंबर मकर रेखा पे सूर्य होता है और हमेशा जब सूर्य मकर रेखा की तरफ होगा यानी दक्षिणी गोलार्ध में होगा तो उत्तरी गोलार्ध में ठंडक का महीना होगा।
शीत ऋतु होगी। और जब सूरज कर्क रेखा की तरफ होगा यानी उत्तरी गोलार्ध में होगा तो दक्षिणी गोलार्ध की तरफ ठंडक का महीना होगा, और जिधर सूरज होता है उधर ग्रीष्म ऋतु यानी गर्मी का महीना होता है। सर्वाधिक गर्मी कर्क रेखा से लेकर के मकर रेखा के बीच जितने देश स्थित होते हैं वहीं पर होती है। अभी हम भारत की सिचुएशन देखेंगे कहाँ पर है। तो ये अक्षांश की बात आपने समझ ली और आपने ये देख लिया कि सूरज की पोजीशन कहाँ रहती है। यहाँ बस इतनी जगह में सूरज रहता है लंबवत रूप से, बाकी जितनी भी जगह हैं वहाँ सूरज की किरणें जो है वो तिरछा पहुँचती हैं, इसीलिए वहाँ ठंडे क्षेत्र हैं। और जितना दूर जाते जाएंगे, कर्क रेखा से जितना दूर ध्रुव की तरफ पहुंचेंगे उतना ज़्यादा ठंडक बढ़ती जाएगी, क्योंकि सूरज की किरणें वहां कम पहुंचेंगी। और इसी तरह मकर रेखा की तरफ, दक्षिणी ध्रुव की तरफ भी यही सिचुएशन बनेगी। अब यहां पर हमने अक्षांश को देख लिया, हर एक डिग्री पर अक्षांश है, टोटल कितने अक्षांश हैं, टोटल कितने देशांतर हैं, इसके लिए आपको अक्षांश एवं देशांतर का एक अलग कॉन्सेप्ट वीडियो प्लेलिस्ट में हमारे चैनल पे मिल जाएगा। अब देशांतर हैं, कुछ देशांतर खींचे जाते हैं जो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखाएं होती हैं, उनको कहा जाता है देशांतर, लॉन्गिट्यूड। देशांतर यानी लॉन्गिट्यूड, लॉन्ग लॉन्ग रेखाएं। अंतर यह है कि जो अक्षांश होते हैं वो कभी एक दूसरे को काटते नहीं हैं, इस तरह से लाइनें चलती हैं, ये कभी मिलती नहीं है, कभी एक दूसरे को काटती नहीं है। लेकिन जो देशांतर हैं, देशांतर उत्तरी ध्रुव से स्टार्ट होते हैं और दक्षिणी ध्रुव पर आकर रुकते हैं। ये पूर्ण वृत्त नहीं है, ये सिर्फ आधी लाइनें हैं, आधे वृत्त हैं जो उत्तरी उत्तरी ध्रुव बिंदु से शुरू होते हैं और दक्षिणी ध्रुव बिंदु पर आके रुकते हैं। और ये जितने भी देशांतर हैं वो सभी आकर के ध्रुवों पर मिल जाते हैं। इस तरह से 360 डिग्री होता है पूरा वृत्त, हर एक डिग्री पर एक अक्षांश, एक देशांतर खींचा गया है, इसलिए 360 देशांतर होते हैं। वह पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ लीजिएगा, ये जाकर के मिल जाते हैं। तो इसमें एक चीज यहां पर निकल के आई जो मैं समझाना चाह रहा हूं कि आप देखेंगे कि विषुवत वृत्त के पास यानी भूमध्य रेखा के पास जब देशांतर पहुंचते हैं तो इनके बीच की दूरी जो होती है वो सर्वाधिक होती है। विषुवत वृत्त के पास में देशांतरों के बीच की दूरी सर्वाधिक है और जैसे जैसे ये ध्रुव की तरफ बढ़ते हैं इनके बीच की दूरी कम पड़ती रहती है और ध्रुव पे जाकर के ये एक में मिल जाते हैं, यानी दूरी शून्य हो जाती है। इसका फर्क पड़ता है, इसका टाइम पे फर्क पड़ता है, इसका देशांतरी विस्तार में फर्क पड़ता है। इन चीज़ों को समझेंगे हम आगे भी। तो आप इतना यहाँ पर याद रखें कि जो भूमध्य रेखा के निकट दो देशांतरों के मध्य सर्वाधिक दूरी होती है और फिर धीरे धीरे वो दूरी कम होती चली जाती है, लेकिन अक्षांश हमेशा बराबर दूरी मेंटेन रखते हैं। तो ये अक्षांश एवं देशांतर हैं। अक्षांश एवं देशांतर का प्रयोग ग्लोब पर यानी पृथ्वी पर किसी स्थान की स्थिति को जानने के लिए किया जाता है। जैसे कि यहाँ पर इन देशांतरों को भी जीरो डिग्री, एक डिग्री, दो डिग्री नाम दिया गया है और अक्षांशों को भी दिया गया है। तो अगर इसे हम एक साधारण पृष्ठ पे फैला दें तो कुछ इस तरह का एक ग्राफ बन करके आएगा। ये सभी देशांतर हैं और इस तरह से ये अक्षांश आएंगे निकल करके। अगर एक पेज पर हम इसे फैला दें तो इस तरह से ग्राफ बन जाएगा। ग्राफ में ये सभी खड़ी लाइनें देशांतर हैं जिनको जीरो डिग्री, एक डिग्री, दो डिग्री इसी तरह नाम दिया गया है, तीन डिग्री और 180 डिग्री तक इधर। और इसी तरह भी ये कहलाएंगे पूर्वी। और जब पश्चिम की तरफ चलेंगे, दिशा क्या है, ये पूरब है, ये पश्चिम है, ये उत्तर है और ये दक्षिण है। तो जो जीरो डिग्री होता है उसके पूरब की तरफ से भी पूर्वी हैं और इधर एक दो तीन करके 180 डिग्री पश्चिम तक नाम दिए गए हैं। जो अक्षांश हैं इनको भी जीरो डिग्री भूमध्य रेखा, उसके बाद इधर मकर रेखा एक आपने देखा था, एक कर्क रेखा, और इसी तरह एक एक डिग्री पर नाम देते हुए 90 डिग्री तक और इधर भी 90 डिग्री तक नाम दिए गए हैं। तो हर एक लाइन का एक नाम हो गया जो एक डिग्री को प्रदर्शित करता है, कोणीय दूरी को प्रदर्शित करता है। अब अगर किसी स्थान पे हम कहें कि यहां पर पृथ्वी पर कोई बिंदु है तो वो कहां पर स्थित है, तो आप देखिए ये जीरो डिग्री यानी भूमध्य रेखा और इधर से दो डिग्री देशांतर, तो आप कह सकते हैं कि यह देश, यह स्थान जो है वो दो डिग्री देशांतर और जीरो डिग्री अक्षांश पर स्थित है। यानी आप आराम से इसे लोकेट कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं, क्योंकि ये ग्राफ बन गया। दो डिग्री देशांतर पे चले जाइए और जहां पर जीरो डिग्री अक्षांश आकर के उसे काटेगा वहीं पर यह देश स्थित है। तो इस तरह से पृथ्वी पर किसी एक स्थान की लोकेशन निर्धारित की जाती है। अब हम भारत की स्थिति की बात कर रहे हैं तो भारत एक बिंदु तो है नहीं जो किसी सिर्फ एक अक्षांश और एक देशांतर पर स्थित होगा। भारत तो एक बड़ी जगह में स्थिर देश होगा, इस तरह से एक बड़ी जगह में स्थिर देश होगा। तो यहाँ पर हमें देखना होगा कि इसके इधर पश्चिम किनारे कौन सा है, पूरब किनारे कौन सा है, इसी तरह उत्तर में और दक्षिण में चार चार लाइनें इसके निकलेंगी। एक लाइन जो यहाँ से गुजर रही होगी, एक लाइन जो यहाँ से गुजर रही होगी, एक इसके उत्तरी सिरे से और एक इसके दक्षिणी सिरे से, और फिर कुछ इसके द्वीप भी हैं तो वहाँ भी हमें देखना पड़ेगा। तो इस तरह से इन लाइनों को हमें देखना चाहिए कि कहाँ से भारत की सीमाएं निर्धारित होती हैं, अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार। तो वही इसकी भारत की स्थिति एवं विस्तार की बात की जाएगी। तो इतना आपने ये समझा। अब हम भारत की बात करेंगे। अब भारत जो है स्थित है ग्लोब पर यहाँ पे, जो भारत की सिचुएशन है, आपने पढ़ा होगा कि कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से होकर के गुजरती है। ये जो साढ़े तेईस वाली लाइन है, इसी पे भारत स्थित है। यहाँ पर कुछ इस तरह से आप देखेंगे भारत की सिचुएशन, इस तरह से भारत यहाँ पर स्थित है, कर्क रेखा इसके बीचों बीच से होकर गुजरती है। तो अब हमें यहाँ पर देखना होगा कि यहाँ से कौन सा देशांतर है, यहाँ से कौन सा अक्षांश है, यहाँ से कौन सा अक्षांश है और यहाँ कौन सा देशांतर है। यही हमें चारों बाउंड्रीज इसकी निर्धारित करनी है, वही इसकी स्थिति एवं विस्तार है। तो चलिए इस पे बात करते हैं। इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम बात करें इस पे। इसको आप ऐसे ही पेपर पे ड्रा कर लीजिएगा फ्रेंड्स, हमेशा काम आएगा। इन चीज़ों से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे भारत की स्थिति। भारत की स्थिति, भारत कहाँ पर स्थित है? तो जैसे हमने पृथ्वी को दो भागों में बांटा था, एक उत्तरी गोलार्ध एक दक्षिणी गोलार्ध बना था। फिर हमने जब जीरो डिग्री देशांतर खींचा था तो फिर जो है पृथ्वी दो भागों में बटी थी, पूर्वी और पश्चिमी। भारत की सिचुएशन यहाँ पर है, तो ये उत्तरी, उत्तरी गोलार्ध में है और पूर्वी गोलार्ध में है, उत्तरी में भी है और पूर्वी में भी है। तो इस तरह भारत की स्थिति जो निकल के आती है कि भारत कहाँ स्थित है, तो आप नोट करेंगे भारत उत्तरी गोलार्ध में है, उत्तरी गोलार्ध में है और पूर्वी गोलार्ध में है, पूरी तरीके से उत्तरी गोलार्ध में है, पूर्वी गोलार्ध में है। तो इस तरह रिजल्ट क्या निकल गया, उत्तर पूर्वी गोलार्ध, उत्तर पूर्वी गोलार्ध। भारत की सिचुएशन ग्लोब पर उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है पूरी तरीके से, पूरा भारत उसी क्षेत्र में स्थित है। इसीलिए भारत से जितनी भी अक्षांश एवं देशांतर रेखाएं गुजरेंगी उनमें उत्तर और पूर्व ही होगा। यानी अगर अब हम बात करें कि इसका अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार क्या है, भारत का अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार, अक्षांशीय एवं देशांतरीय यानी longitudinal और latitudinal, latitudinal and longitudinal situation क्या है इसकी, अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार। अक्षांशीय मतलब लॉन्गी लेटीट्यूड, देशांतर मतलब लॉन्गिट्यूड।
ये आपको बताने हैं। तो देखिए दो अक्षांश पढ़ेंगे। अक्षांश मतलब ये वाली लाइन है, ये वाली। तो दक्षिण में कौन सी लाइन है और उत्तर में कौन सी लाइन पड़ती है। तो सबसे पहले हम अक्षांश देख लें, कहां से कहां तक है भारत अक्षांश। तो जब भारत की हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो सबसे दक्षिण में मुख्य भूमि की बात करेंगे, द्वीप की हम अलग बात करेंगे, तो जो भारत के सबसे दक्षिणतम पॉइंट है वहां से जो अक्षांश गुजरता है, ये अक्षांश, ये अक्षांश है आठ डिग्री चार मिनट, आठ डिग्री चार मिनट। यहाँ आठ डिग्री और चार मिनट को समझिए। आठ डिग्री चार मिनट का मतलब है कि आठ, बिल्कुल आठ डिग्री वाली लाइन नहीं, उसके आगे पॉइंट फोर मान के चलिए, यानी आठ डिग्री और नौ डिग्री के बीच की एक लाइन है ये। आठ डिग्री चार मिनट ये जो है भारत की मुख्य बिंदु का जो दक्षिणी पॉइंट है वहां से गुजरती है और ये स्थान कन्याकुमारी में है। कन्याकुमारी, कन्याकुमारी और जो इसका मुख्य रूप से स्थान है वो है केप कमोरिन, केप कमोरिन या कुमारी अंतरीप भी इसको कहा जाता है। सभी नाम आप नोट कर लें, कुमारी अंतरीप। और यहां पर आप ध्यान दें, ब्रैकेट में आप लिख लें मुख्य भूमि, मुख्य भूमि। कई प्रकार से क्वेश्चन आएगा। देखिए भारत में दक्षिणी बिंदु दो हैं, एक तो यहां पर एक दक्षिणी बिंदु आप कह सकते हैं जो भारत का मेन लैंड है, और भारत के यहाँ बंगाल की खाड़ी में आप देखते हैं कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, तो यहाँ पर ये जो है और ज़्यादा नीचे तक हैं, तो एक पॉइंट यहाँ भी बनेगा। तो दो क्वेश्चन बन जाते हैं। एक तो आपसे अगर पूछा जाए भारत का दक्षिणतम बिंदु, वहां पर मुख्य भूमि की बात न की जाए तो इसका मतलब है वो इस बिंदु के विषय में बात करेगा, यानी भारत की जो सबसे आखिरी दक्षिणतम सीमा कहाँ तक है। लेकिन अगर क्वेश्चन में वो लगा देता है कि भारत की मुख्य भूमि का दक्षिण बिंदु कहाँ है, तो वह आठ डिग्री चार मिनट पे है, यानी इस अक्षांश का नाम है ये, ये अक्षांश का नाम है आठ डिग्री चार मिनट। और ये कहाँ, कन्याकुमारी यानी तमिलनाडु के केप कमोरिन यानी कुमारी कंतरीप अंतरीप से गुजरता है, जो मुख्य भूमि की बात कर रहे हैं हम। तो यहाँ पे अक्षांश क्या हो गया, आठ डिग्री चार मिनट, ये मुख्य भूमि का है, मुख्य भूमि। अब जो दूसरा दक्षिणतम बिंदु है यहां पर, वो है छह डिग्री चार पांच मिनट, पैंतालीस मिनट, छह डिग्री पैंतालीस मिनट, ये जो है कहलाता है इंदिरा पॉइंट, इसका नाम है इंदिरा पॉइंट। ये अक्षांश है इंदिरा पॉइंट, इंदिरा पॉइंट। और इंदिरा पॉइंट को जो है पार्सन पॉइंट भी कहा जाता था पहले, पार्सन पॉइंट, ये भी आप नोट कर लेंगे, नाम कभी पूछा जा सकता है। और पिग्मेलियन पॉइंट भी कहा जाता है इसे, पिग्मेलियन पॉइंट, दो नाम इसके और हैं। ये जो है तीनों नाम एक ही बिंदु के नाम है। और ये क्या है, 6 डिग्री 45 मिनट अक्षांश। तो यहां पर 8 डिग्री देख रहे थे, ये 6 डिग्री। और विषुवत रेखा यहीं कहीं नीचे होगी, यहीं पे 0 डिग्री होगी, 0 डिग्री विषुवत रेखा वो 876 किलोमीटर दूर है, यानी विषुवत रेखा से 876 किलोमीटर दूर ये बिंदु है इंदिरा पॉइंट। और ये ग्रेट निकोबार में है। ये कहाँ है? ये ग्रेट निकोबार, ये जो द्वीप है ये है ग्रेट निकोबार। जब हम अंडमान निकोबार द्वीप समूह को पढ़ेंगे तो वहां पर हम देखेंगे द्वीप हैं कई, उनके अलग-अलग नाम हैं। तो जो सबसे दक्षिणतम द्वीप है वो ग्रेट निकोबार द्वीप है और उसी पर ये इंदिरा पॉइंट स्थित है। और इसके विषय में एक चीज़ और नोट कर लेंगे कि ये 2004 में जो है सुनामी में डूब गया था। 2004 में सुनामी आई थी तो उसमें ये पॉइंट जो है जलमग्न हो गया था। तो ये दक्षिणतम पॉइंट में दो पॉइंट आ गए, एक तो 8 डिग्री 4 मिनट जो मुख्य भूमि है जो कन्याकुमारी में पड़ता है, कन्याकुमारी। दूसरा आ गया जो दक्षिणतम है वो है 6 डिग्री 45 मिनट, ये जो है दक्षिणतम बिंदु यही है, दक्षिणतम बिंदु, और ये ग्रेट निकोबार में है, ग्रेट निकोबार। इसको क्या कहा जाता है? इंदिरा पॉइंट, इंदिरा पॉइंट। तो इस तरह से दो बिंदु, जब दक्षिण की बात करेंगे तो दो बिंदु हो गए। अब एक अक्षांश जो उत्तर से गुजर रहा है, जो सबसे उत्तरतम बिंदु है भारत का, वो है 37 डिग्री 6 मिनट अक्षांश। और ये सभी उत्तरी अक्षांश हैं, इनको ब्रैकेट में आप यन लिख लीजिएगा, नॉर्थ। ये सभी क्या हैं? नॉर्थ हैं, उत्तरी, क्योंकि भारत पूरी तरीके से उत्तरी गोलार्ध में है, तो जितने भी अक्षांश पड़ेंगे वो सभी उत्तरी अक्षांश ही होंगे। भारत से कोई दक्षिणी अक्षांश नहीं गुजरेगा, सब उत्तरी अक्षांश ही। तो उत्तरी अक्षांश 37 डिग्री 6 मिनट, और ये कहाँ से गुजर रहा है? ये लद्दाख से गुजरेगा, आपको पुरानी किताबों में जम्मू एंड कश्मीर मिलेगा, लेकिन अब जो है आप जैसा कि जानते हैं कि लद्दाख बना दिया गया है उसे केंद्र शासित प्रदेश, तो इसे आप लिखेंगे लद्दाख से गुजर रहा है। आप ब्रैकेट में अपनी जानकारी के लिए जे एंड के लिख लीजिए कि जम्मू कश्मीर इसको पहले कहा जाता था, तो जम्मू एंड कश्मीर पॉइंट आप वहां ब्रैकेट में लिख सकते हैं। तो ये लद्दाख से गुजर रहा है और इसको कहा जाता है इंदिरा काल। इसका नाम जो है वो है इंदिरा कॉल, इंदिरा कॉल नाम से इसे जानते हैं। तो ये दक्षिण बिंदु हो गया और उत्तरी बिंदु क्या हो गया, ये हो गया आपका दक्षिणतम। उत्तरी हो गया सैंतीस डिग्री छह मिनट नॉर्थ, ये है इंदिरा काल, इंदिरा काल। और ये उत्तरतम बिंदु है, उत्तरतम बिंदु यानी भारत का जो उत्तरतम सबसे बिंदु है उसको इंदिरा काल कहा गया है और जो सबसे दक्षिणतम बिंदु है उसको इंदिरा पॉइंट कहा गया है। वहां कॉल कहा गया है, यहाँ पॉइंट कहा गया है। और ये जब राजीव गांधी गए थे यहाँ पर विजिट करने के लिए ग्रेट निकोबार में, तो उन्होंने जो है इंदिरा गांधी जो पूर्व प्राइम मिनिस्टर थी भारत की, उनके नाम पर इसका नाम जो है इंदिरा पॉइंट रखा था। तो इंदिरा काल जो है उत्तरतम बिंदु हो गया। तो अब देखें यहाँ से यहाँ तक, यानी कि भारत की जो भूमि है वो इंदिरा, यहाँ जो देख रहे हैं कन्याकुमारी से यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी बनती है। अगर हम टोटल गिने कि कितने अक्षांश आ गए, टोटल कितने हो गए, तो अगर यहाँ पे हम सैंतीस डिग्री छः मिनट से आठ डिग्री चार मिनट को घटा दें तो ये अंतर निकल के आता है, यानी अक्षांशीय विस्तार कितना हो जाएगा। अक्षांशीय विस्तार कितने अक्षांश में हो गया ये टोटल, तो यहाँ पे देखिए सैंतीस डिग्री छह मिनट से कितना घटा देंगे, आठ डिग्री चार मिनट, तो ये उत्तर हो जाएगा उनतीस डिग्री दो मिनट, उनतीस डिग्री दो मिनट ये आया इसकी जो है टोटल दूरी। इतने अक्षांश पड़ेंगे, यानी अगर हम इस तरह से लाइनें इसके बीच में खींचें, टोटल लाइनें खींच दें तो कितनी लाइनें आ गई, उनतीस डिग्री दो मिनट, यानी उनतीस लाइनें प्लस पॉइंट टू, मान लीजिए थोड़ा ज्यादा उससे उनतीस पॉइंट टू, और इसको लगभग लिखा जाता है लगभग कितना, तीस, यानी कभी आपसे पूछा भी जा सकता है कि लगभग तीस भी वहां पे अगर दिया है तो भी उत्तर सही है, लगभग तीस निकल करके आएगा ये। तो अक्षांशीय विस्तार, अब आपसे क्वेश्चन किया जाएगा कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है, तो आप लिखेंगे लगभग तीस, लगभग तीस अक्षांश जो है यहां बीच में आते हैं। अब देशांतरी बात करते हैं, देशांतर यानी खड़ी लाइनें, खड़ी लाइनें कितनी है, तो यहां इसको हम मिटा रहे हैं, इसको आप शॉर्ट ले लीजिए स्क्रीन।
तो एक परिणाम हमारा निकल के आ गया। अक्षांश कितने निकले? उनतीस डिग्री दो मिनट, लगभग तीस अक्षांश हैं। ये हमने परिणाम निकाल लिया। अब हम देशांतर की बात करें, कितने देशांतर हैं, कहां से कहां तक भारत का देशांतरी विस्तार है, उसकी बात करेंगे। तो देशांतर में हम बात करें सबसे पहले इधर पश्चिम की तरफ, तो यहाँ पर जो गुजरात से टच करती हुई लाइन निकल रही है उसका जो कोणीय मापन है वो है अड़सठ डिग्री सात मिनट, अड़सठ डिग्री सात मिनट। और ये पूर्वी देशांतर है, ईस्ट लिखेंगे ब्रैकेट में, और ये क्या है, देशांतर है। खड़ी लाइनें देशांतर होती हैं, तो ये पूर्वी देशांतर है, क्योंकि यहाँ ग्लोब में हम देखें भारत की पोजीशन क्या है, पूरब की तरफ है। ये जीरो डिग्री वाली लाइन है, खड़ी वाली, इसके सभी पूरी तरीके से स्थिर है। और इधर वाली जो लाइनें होती हैं वो दक्षिण, ये पश्चिम वाली लाइनें कहलाती हैं, पश्चिमी देशांतर। तो अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर पर यह पड़ता है इसका पश्चिमी किनारा। तो भारत के पश्चिमी छोर पर जो लाइन गुजर रही है वह है अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर। तो ये क्या हो गया, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर। पूर्वी देशांतर ये कहाँ है, गुजरात। ये स्थान कौन सा प्रदेश है, ये है गुजरात। और गुजरात का जो स्थान है जहां से लाइन गुजर रही है वो है गौर मोता, गौर मोता या सर क्रीक। यहाँ जो बॉर्डर है हमारा पाकिस्तान और भारत के बीच में, उसको सर क्रीक कहा जाता है। वहीं पे है नारायण सरोवर, नारायण सरोवर कच्छ में पड़ता है। यहाँ पे बहुत दलदली इलाका है, बहुत दलदली इलाका है यहाँ पे, वो नारायण सरोवर है, गौर माता स्थान है। चाहे सर क्रीक आए चाहे गुजरात आए, कोई भी ऑप्शन अगर आता है तो वो सब इसी स्थान को बताते हैं। तो यहाँ से ले करके और कहाँ तक है, इधर जब बात करेंगे तो संख्या बढ़ती चली आएगी। और ये जो अरुणाचल प्रदेश से टच करती हुई देशांतर जा रही है यानी इधर, तो वो है सत्तानबे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी। ये भी पूर्वी ही होगा, इधर भी पूर्वी ही होगा, इधर भी पूर्वी, क्योंकि ये सभी लाइनें जितनी आएंगी वो पूर्वी देशांतर हैं। सत्तानबे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। और ये कहाँ से है, ये है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश से गुजरेगी। और वहां पर जो स्थान है वो है किबिथू, किबिथू नामक स्थान जो है वहां से ये लाइन गुजरती है। तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर के कहां तक, सत्तानबे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी, ये भी पूर्वी देशांतर है, पूर्वी देशांतर अरुणाचल तक, अरुणाचल तक ये आया। तो इसका अंतर निकालिए, इसका अंतर जब सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट से हम घटाएंगे अड़सठ डिग्री सात मिनट को, तो ये भी जो है उनतीस डिग्री अट्ठारह मिनट लगभग उतना ही निकलेगा। ये आंसर निकल के आया उनसठ डिग्री अट्ठारह मिनट देशांतर। इतने देशांतर है, ये देशांतर की संख्या है, इतने देशांतर में फैला हुआ है भारत। तो देशांतरी और अक्षांशीय विस्तार जब हमने निकाल लिया, इस तरह से हमने चारों पॉइंट निकाल लिए, चारों कोनों पर कौन-कौन से देशांतर और अक्षांश हैं और उनकी संख्या कितनी है। तो यहाँ पे आप इसको नोट करते रहें, मैं मिटाता रहता हूँ, अगर नोट ना कर सकें तो वीडियो रोक करके स्क्रीनशॉट लेते रहें और स्क्रीनशॉट से पढ़ने की आदत मत डालिएगा। स्क्रीनशॉट इसलिए लिया जाता है ताकि बाद में आप उसे लिख सकें और या आप चाहें तो वीडियो के दौरान ही लिख सकते हैं। तो एक रिजल्ट हमने ये निकाला कि लगभग तीस अक्षांश निकले थे और जो दूसरे देशांतर हम निकालें तो देशांतर कितने निकले हैं, उनतीस डिग्री एक आठ मिनट। ये भी कितना हुआ, ये भी लगभग कितना हो गया, ये भी लगभग तीस ही तो हो गया, उनतीस दशमलव अठारह, उनतीस दशमलव दो, लगभग तीस। यानी कि इसकी अगर हम बात करें अक्षांशीय और देशांतरी दोनों क्या है, तीस हैं। तो इसका आकार किस प्रकार हो गया, इसका आकार हो गया समचतुष्कोणीय, समचतुष्कोणीय आकार भारत का हो गया दोनों तरफ से, यानी तीस डिग्री तीस अक्षांश और तीस देशांतर में फैला हुआ है भारत। अगर तीस अक्षांश इधर को हैं, अगर हम कहें कि तीस देशांतर हैं, भारत के बीच में टोटल कितनी लाइनें गुजर रही हैं, खड़ी वाली तीस, और भारत से बेणी वाली यानी अक्षांश कितनी लाइनें गुजर रही हैं, तीस। तो भारत की लंबाई और चौड़ाई बराबर होनी चाहिए। भाई अगर हम कहें कि तीस लाइनें एक एक डिग्री पे लाइनें हैं, तीस लाइनें खड़ी यानी देशांतर हैं, और भारत से तीस बेणी लाइनें यानी तीस अक्षांश गुजर रहे हैं, तो चूंकि एक एक डिग्री पे लाइनें खींची गई हैं, इनके बीच की दूरी समान होती है, इसलिए भारत की लंबाई और चौड़ाई बराबर आनी चाहिए। दो अक्षांश के बीच की दूरी कितनी होती है, नोट कर लें, दो अक्षांश यहां पे आप लिखें, ये तो पूछा भी जाता है, दो अक्षांश, दो अक्षांश के मध्य दूरी वो होती है लगभग 111 किलोमीटर। 111 किलोमीटर होती है दो अक्षांशों के मध्य की दूरी 111 किलोमीटर। और दो देशांतर के मध्य दूरी कितनी होती है? दो देशांतर के मध्य दूरी वो भी लगभग 111 ही होती है, लगभग 111 किमी वो भी होती है। लेकिन यहां नोट करेंगे, लेकिन क्या है इसमें, लेकिन यह है कि देशांतरों के मध्य दूरी हर जगह बराबर नहीं होती है, लेकिन देशांतरों के मध्य दूरी विषुवत रेखा पर सर्वाधिक होती है, विषुवत रेखा पर सर्वाधिक एवं ध्रुव की तरफ जाने पर कम होती जाती है, ध्रुव की तरफ जाने पर कम हो जाती है, जाने पर घटती है। इतना आप नोट कर लें। यानी कि अगर हम यहाँ पे समझें कि ये पृथ्वी है तो जो अक्षांश हैं, अक्षांश के मध्य दूरी हमेशा बराबर रहती है। तो चाहे आप विषुवत रेखा के पास में नापें और चाहे आप ध्रुव की तरफ चले जाएं, तो दो अक्षांश के मध्य की जो दूरी है वो यहाँ पर भी 111 किलोमीटर निकलेगी, यहाँ भी 111 किलोमीटर निकलेगी, और कश्मीर में जाके नापेंगे तब भी 111 किलोमीटर ही निकलेगी। इसका मतलब है अगर 30 अक्षांश हैं तो 30 अक्षांश को 111 किलोमीटर से गुणा कर दीजिए तो भारत की जो है उत्तर से दक्षिण लंबाई पता हो जाएगी। अब हम बात करें कि जो देशांतर हैं यानी इस तरह से जो लाइनें हैं, इनके बीच की दूरी कितनी है, तो इनके बीच की दूरी भी 111 किलोमीटर है, लेकिन हर जगह पर नहीं है। ये होती है इस तरह से लाइनें, देखिए सम, एक बार समझ लेंगे फैक्ट कभी भूलेगा नहीं। इस तरह से लाइनें होती हैं ये इस तरह से। तो यहां पर विषुवत रेखा के पास में आप क्या देख रहे हैं, विषुवत रेखा के पास में इसके बीच की दूरी ज्यादा है, यहां पर 111 मान लीजिए है। तो जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ते जाएंगे, यहां कर्क रेखा के पास आएंगे तो दूरी कम हो जाएगी। फिर जब जितना और उत्तर बढ़ेंगे तो इसके बीच की दूरी कम होती चली जाएगी और एट लास्ट ये ध्रुव पर जाकर के बिल्कुल शून्य हो जाएगी, यानी वहीं पे मिल जाएगी ये रेखा।
तो देशांतरों के बीच की दूरी घटती रहती है। भारत की पोजीशन कहाँ पे है? भारत की पोजीशन है कर्क रेखा के पास और विषुवत पर है 111 किलोमीटर। तो कर्क तक आते आते कम हो गई होगी कि ज़्यादा हो गई होगी? अपना लॉजिक आप लगाइए। विषुवत रेखा के पास में दो देशांतरों के मध्य की जो दूरी है वो ज़्यादा है, और जब वो कर्क रेखा के पास पहुंची होंगी तो वहां तक देशांतरों के बीच की दूरी थोड़ा कम हो गई होगी, इसलिए वहां पर अब 111 किलोमीटर नहीं रह गई होगी। तो इसका मतलब है कि 30 अक्षांश के बीच में जितनी दूरी निकलेगी, देशांतर के बीच की दूरी कम निकलेगी, क्योंकि देशांतरों के बीच की दूरी कम हो गई है। तो चलिए देखते हैं कि भारत कितने किलोमीटर लंबा और कितने किलोमीटर चौड़ा है, उसकी थोड़ी गणना की जाए। फ्रेंड्स, नोट्स जरूर बना लीजिएगा, क्योंकि ये चीज़ें आपको अगर रिवाइज कर लेंगे कभी भूलेंगे नहीं, और इनसे जो क्वेश्चन आ जाते हैं वो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन होते हैं। देखिए, अब हम अक्षांशी यानी उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण लंबाई कितनी निकलेगी, लंबाई, तो अगर हम ये कितनी है उनतीस डिग्री दो मिनट, इतने अक्षांश है, इसको 111 से गुणा करेंगे तो ये जो निकल के आता है, अगर 30 को हम मोटा मोटा 30 को गुणा कर लें, 30 गुणे 111, तो ये कितना निकल के आ जाता है तीन हजार तीन सौ तीस, तीन हजार तीन सौ तीस निकल के आ जाता है। लेकिन ये पूरा पूरा 30 है नहीं, तो ये निकलता है तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर, तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर ये उत्तर से दक्षिण लंबाई निकल करके आती है भारत की, यहां से यहां। ये कितनी निकली, तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। अब जो यहां से यहां तक निकाली जाएगी, यानी दक्षिण पश्चिम से पूरब, पश्चिम से पूरब निकाली जाएगी, तो वो निकलती है दो हजार नौ सौ तैंतीस, यानी उससे थोड़ा कम निकलेगी। और कम क्यों निकली वो भी हमने बता दिया। तो ये पूरब से पश्चिम कह लीजिए, पूरब से पश्चिम लंबाई या चौड़ाई की बात करें आप, चाहे चौड़ाई कहें, तो ये हो गया, ये कितना है उनतीस डिग्री अट्ठारह मिनट। इसको भी गुणा करेंगे लगभग 111 से कम, 111 से कम हो गई होगी दूरी ना, तो ये निकल के आती है दो हजार नौ सौ तैंतीस।
किलोमीटर, यानी वहां से कम है। तो अंतर कितना आ जाता है? दो सौ इक्यासी किलोमीटर का अंतर है। अंतर बराबर नहीं है, दो सौ इक्यासी किलोमीटर घटा के देखिए, दो सौ इक्यासी किलोमीटर कम है, दो सौ इक्यासी किलोमीटर का अंतर है, लेकिन यह कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है, बहुत मामूली अंतर है। इसीलिए कहा जाता है कि भारत की लंबाई और भारत की चौड़ाई लगभग बराबर है, तीस तीस ही है, लगभग बराबर है, इसीलिए इसको सम चतुष्फलकी या सम चतुष्कोणीय देश कहा जाता है। तो ये हो गया। अब इसका जब क्षेत्रफल हम निकालेंगे कि ये टोटल एरिया भारत के पास जो है वो कितना है, तो भारत का क्षेत्रफल की बात करें, ये आप नोट कर लिए। यहाँ पे आपको कारण समझ में आ गया कि भारत की क्वेश्चन सीधे से आ सकता है लॉजिकल कि चूंकि भारत तीस अक्षांश और तीस देशांतर में स्थित है, फिर भी भारत की चौड़ाई या पूरब से पश्चिम लंबाई कम क्यों है? तो उसका कारण यह है कि भारत कर्क रेखा पर स्थित है और कर्क रेखा तक आते आते देशांतरों के मध्य की दूरी जो है वो कम हो जाती है, इसीलिए देशांतरी जो लंबाई है वो कम निकल के आती है। कितना? दो सौ इक्यासी किलोमीटर। चलिए क्षेत्रफल की बात करें कि भारत का क्षेत्रफल क्या है और विश्व में इसकी स्थिति क्या है, इस पे हम बात करेंगे। उसके बाद हम कर्क रेखा और जो समय रेखा है उसकी बात करेंगे। क्लास अगर आपको समझ में आ रही है तो कमेंट करके कृपया ज़रूर बताइएगा ताकि और बेहतर सुधार किया जा सके। आप जिस तरीके से समझ सकते हैं उस तरीके का इस्तेमाल किया जाए। क्षेत्रफल की बात करें, देखिए सीधे क्षेत्रफल बहुत छोटे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो भारत का जो क्षेत्रफल है वो बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर वर्ग किमी, बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और ये विश्व का सेवेंथ देश है क्षेत्रफल में। क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। तो नंबर एक पे कौन सा हो जाएगा? नंबर एक पे जो है रूस, नंबर एक पे रूस है क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से। रूस की राजधानी क्या है? मास्को। रूस की राजधानी मास्को है। दूसरा देश कौन सा है? कनाडा। दूसरा देश कनाडा है। कनाडा की राजधानी ओट्टावा।
मैच करने के लिए आपको दिया जाता है। तीसरा जो है देश है चीन, तीसरे नंबर पे चीन आता है। चीन की राजधानी क्या है? बीजिंग, बीजिंग। और चौथे पोजीशन पे कौन सा देश आता है? चौथे नंबर पे आता है अमेरिका या यूएसए। अमेरिका लिख लीजिए आप, USA, United States of America. और इसकी राजधानी क्या है? Washington DC, Washington DC, District of Columbia. DC का मतलब है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, क्योंकि वहां पर वाशिंगटन नाम के दो स्थान हैं, इसीलिए इसको डीसी आगे लगा देते हैं, डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया का जो स्थान है वो। पांचवें स्थान पे ब्राजील है, पांचवें स्थान पे ब्राजील है। ब्राजील की राजधानी ब्राजीलिया, ब्रासीलिया जो कहते हैं उसे, ब्राजीलिया उसकी राजधानी है। और छठे पे है ऑस्ट्रेलिया। ये क्रम आपको बहुत बार पूछा गया और आपको मालूम भी होना चाहिए अपने देश की पोजीशन, उससे बड़े देश। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा। कमेंट करके बताएं कैनबरा जो राजधानी है वो किस प्रदेश में स्थित है ऑस्ट्रेलिया के। और सातवें स्थान पे है भारत, और भारत की राजधानी है नई दिल्ली। भारत सेवेंथ पोजीशन रखता है विश्व का, क्षेत्रफल में सातवें स्थान पे है और ये विश्व का दो दशमलव फोर थ्री परसेंट भूमि इसके पास है। अगर पूरे विश्व की भूमि की बात करें तो दो दशमलव तैंतालीस प्रतिशत, लगभग टू पॉइंट फोर परसेंट जमीन भारत के पास है। और इतनी जमीन पर, यानी सिर्फ ढाई परसेंट जमीन है भारत के पास और साढ़े सत्रह प्रतिशत से ज़्यादा जनसंख्या, यानी विश्व की जनसंख्या की बात करें तो उसका साढ़े सत्रह प्रतिशत भारत में रहता है। और विश्व की कितनी जनसंख्या रहती है? विश्व की सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत से ज़्यादा हो गई होगी अब, ज़्यादा जनसंख्या यहाँ निवास करती है। सोचिए भारत की स्थिति क्या है, कितना जनसंख्या घनत्व है कि हमारे पास जमीन टोटल की ढाई परसेंट है और जनसंख्या टोटल से साढ़े सत्रह प्रतिशत से अधिक भारत में निवास करती है। और जनसंख्या के हिसाब से भारत विश्व का कौन सा स्थान है? जनसंख्या में, जनसंख्या में सेकंड स्थान रखता है भारत। तो पांच देश कौन से हैं? फर्स्ट कौन सा है? पहले स्थान पे विश्व में चीन है, दूसरे पे भारत है, तीसरे पे कौन सा है? तीसरे पे है यूएसए यानी अमेरिका, चौथे स्थान पे है इंडोनेशिया, इंडोनेशिया आपको पता है एशिया का देश है। इंडोनेशिया विश्व में सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला देश भी है और जनसंख्या में चौथे स्थान पे आता है। और पांचवें स्थान पे ब्राजील है। फिर से ब्राजील पांचवें स्थान पे दोनों जगह स्थान रखता है। देखिए क्षेत्र, क्षेत्रफल के हिसाब से भी पांचवें स्थान पे और जनसंख्या के हिसाब से भी पांचवें स्थान पे ब्राजील आता है। तो यह हो गई भारत की स्थिति विश्व में क्या है। भारत की स्थिति विश्व में अक्षांशीय देशांतरी देख लिया आपने, क्षेत्रफल देख लिया, कौन कौन से पॉइंट हैं ये बात कर ली। और यहाँ पर दक्षिण में ध्यान देना आप क्वेश्चन के हिसाब से दोनों चीज़ों को अलग-अलग ध्यान देंगे।